ये स्वस्थ माहौल बनाने के लिए बहुत जरूरी है लड़कियों की सुरक्षा जरूरी है आजकल लड़कों को भी सुरक्षित रखना होता है मैं कुछ परिवारों में गया हूँ वो 430 से ज्यादा लोग थे वो इसे बिना सेक्स एजुकेशन बनाएं उन्हें उनके शरीर के बारे में सिखाते थे अलग-अलग स्तर पर दुरूपयोग हो रहा है दोका धड़ी हो रही है उन्हें ऑनलाइन सभी तरह की जानकारी मिल रही है इसे गरिमा पूर्ण तरीके से कैसे निभाएं ये बताना जरूरी है आपके बारे में कहा जाता है कि सद्गुरू किसी भी विशर पर बात कर सकते हैं हाल ही में आप सेक्स एजुकेशन के बारे में बात कर रहे थे और इसी तरह मैं बात नहीं कर रहा हूँ किसी ने फिल्म बनाई है हाँ, सही है, तो ये OMG के बारे में था, तो इसके बारे में बताईए, ये कितना प्रासंगिक है, कितना जरूरी है और… देखिए, इस संस्कृती में, परिवार का मतलब, मैं मेरा परिवार नहीं, लेकिन मैं कुछ परिवारों में गया हूँ, जहां जब मैं गया, तो एक परिवार में 430 से ज्यादा लोग थे, एक बड़े से घर में, करनाटक के गोकरना में, मैंने उनके साथ तीन दिन बिताए, ये देखना आद्भूत अनुभव था कि किस तरह काम का बटवारा होता है, किस तरह हर चीज होती है, और एक आदमी जो कहता है, बाकी करते हैं, आजकल के एकल परिवार के जमाने में, आप इस तरह से रहना सोच नहीं सकते, लेकिन वो सभी ऐसे रहते थे, बच्चे 12-15 की ये बहुत सी औरते थी, वो इसे बिना सेक्स एजुकेशन बनाए, उन्हें उनके शरीर के बारे में सिखाते थे, आम तोर पर जीवन की प्रक्रिया के रूप में, क्योंकि परिवार में इतने सारे लोग हैं, लड़कियों की सुरक्षा जरूरी है, आजकल दुर भागे से लड़कों को भी बचाना पड़ता है, लेकिन उस समय लड़कियों को बचाना होता था, तो वो उन्हें सिखाते थे, उनका शरीर क्या है, बरताव कैसा है, क्या करना चाहिए, उन्हें किसी को ये वो नहीं करने देना चाहिए, ये सारी बातें, सहज रूप से दादियां औ तो जो भी उन्हें जानना होता था, उन्हें पता होता था, तो जिन्दगी इस तरह चलती थी, लेकिन आज हम ऐसी जगा आ गए हैं, जहां लोगों को खुद ही सीखना होता है, इसका मतलब कम से कम 23-24, तो भले ही वो 12-13 की उमर तक जवान हो गए हों, लेकिन 10-12 साल का समय होता है, जिसमें बहुत से लोग खुद से ये चीज पता न कर पाएं, तो किसी को उन्हें बताना होता है, कौन बताएगा, एकल परिवार है, केवल माता-पिता हैं, और कोई नहीं है, और वो खुद में ही व्यस्त हैं, उससे भी बड़ी बात हो सकता है, वो ये चीज ठीक बड़ी बात, शादियां माबाप के द्वारा तै की जाती थी, माबाप पता करते थे वो कौन है, वो क्या है, और ये तब पक्का करते थे, और लड़का-लड़की दोनों इसे भरोसे के साथ मानते थे, मुझे पता है, मेरे बहुत से चाचा और कई लोगों ने बिना की दे के ही शादी कर ली, क्योंकि उन्हें भरोसा था, उन्होंने कहा लड़की सुन्दर है, मतलब ठीक है, वो अच्छी है, मतलब वो अच्छी है, बस इतना ही, उन्हें हमेशा उनका फैसला खुद के फैसले से ज्यादा सही लगा, लेकिन हम उस जमाने में नहीं जी रहे हैं, आजकल जब तक वो 12-13 साल के होते हैं, तब तक वो ऑनलाइन होते हैं, उनके सोशल मीडिया फ्रेंड्स होते हैं, हर तरह की चीज़े हैं, विभिन इस तरों पर दुरुपयोग हो रहा है, धोका हो रहा है, अभी वो एक कानून लाए हैं, अगर आप को धोका करते हैं, तो आपको 10 साल की सजा होगी, तो ये हमारे समय के लिए है, हो सकता है, अगले 50 सालों में हमें इन चीज़ों की जरूरत न पड़े, लेकिन अभी हमारे समाज को इसकी जरूरत है, क्योंकि ये पहली ही पीड़ी है, मासूम पीड़ी, जो ऐसी दुनिया में कदम रख रही है जिससे ये वाकिफ नहीं है, ये बाहर निकल रही है, एक नियम बद्ध धांचे से पूरी तरह खुले धांचे में, बहुत दुरुपयोग हो रहा है, तो इसके मद्दे नजर किसी को उसके शरीर के बारे में सिखाना, आपके शरीर की प्रकृति क्या है, आप जो भी महसू कर रहे हैं, इसे कैसे निभाएं ताकि ये आपके और आसपास के लोगों के लिए भी गर्मा पूर्ण हो, ये सारी चीजें बतानी जरूरी हैं, नहीं तो वे बेतों की हर्कतें करेंगे, सबसे बढ़कर वो खुद को चोट पहुँचाएंगे, वो दोशी महसूस करेंगे, वो जूचते रहेंगे, ये सारी चीजें, मुझे लगता है कि कोई भी शिक्षा अच्छी शिक्षा है, जिसकी जरूरत है, वो सिखाया जाना चाहिए, नहीं तो ये कैसे होगा, शिक्षा का तरीका क्या हो, ये तरीका समय के साथ बदलता रहता है, अभी ये जिम्मेदारी स्कूलों पर आ रखी है, क्योंकि परिवार अब उतने संगठित नहीं हैं जितने पहले थे, ये बस दो या तीन या चार लोगों तक ही सिमट कर रहे गए हैं, तो ऐसी चीजें करना बहुत कठिन हो गया है, जब तक कि उन्होंने उस तरह के रिष्टे नहीं बना हैं, पर वे भरोसा कर सकें, और कोई जिसकी आपको फिक्र नहीं है, अगर वो आकर ये बताएं, तो मुझे लगता है कि ये कारगर होगा, तो स्कूल में ऐसे लोगों का निर्मान करना, जिन पर बच्चे भरोसा करें, वे इन चीजों के बारे में बात कर सकें और बच्चे सही स रहे की फैलने वाली बीमारियों से और ऐसी चीजों से बचाने के लिए जरूरी है, नहीं तो उन्हें ऑनलाइन बेतुकी जानकारी मिल रही है, वो हर चीज पर रिसर्च कर रहे हैं, जो भी उनका मार्क दर्शन करता है, ये इसी तरह चलता है, बहतर होगा कि कम से कम एक ज अगर वो गलती करता है, तो आप उसे जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, आप उनलाइन किसी को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, लेकिन ये समाज में होना जरूरी है, क्योंकि हमारा समाज एक चौराहे पर खड़ा है, और तों की ये पहली पीड़ी है, जो घर के बाहर निकल कर का पर जाती है, उन्हें शिक्षित करना जरूरी है, वो वयस्क हो सकती है, लेकिन फिर भी बहुतों को नहीं पता कि दुनिया कैसे चलती है, और उनका बहुत आसानी से दुरुपयोग किया जा सकता है, और ऐसा हर दिन हो रहा है, और छोटी लड़कियां बड़ी लड़कियो सकती है, लेकिन ये जरूर बहतर होगा कि वो इस बारे में शिक्षित हैं, न कि वो छुप-छुप कर या नाजायस चीजें सीखें.